एमपी में जिस तरीके से लोगों की परेशानियाँ बढ़ी हुई हैं और Kamal Nath सरकार इधर-उधर फीता काटते हुए घूम रहे हैं। नमस्कार, मैं हूँ शशि प्रिया और आप देख रहे हैं spn9news। आज हम बात करेंगे एमपी के उस सरकार की जो कि दावे करती है गरीबों के मसीहा बनने की, जो कि दम भरती है कि वो किसानों के लिए कुछ भी कर सकती है। और इसी दावे के साथ एमपी में कांग्रेस की एंट्री हुई थी और जिस तरीके से कांग्रेस को जनता ने चुना था वो एमपी में बीजेपी की सरकार से तंग आ चुकी थी, क्योंकि किसानों का हाल बहुत बुरा था और लोग तबाही वाली जिंदगी जी रहे थे। लेकिन एक बार फिर से स्थितियां और परिस्थितियां बिल्कुल वैसी ही आ गई हैं, लोग परेशान हैं और कुछ ऐसे इलाके हैं जैसे कि धार और कुछ और इलाके हैं जहां पर कि बाढ़ ने विकराल रूप धारण कर रखा है। कहीं पर बिजली गिरी है साहब, तो कहीं पर बाढ़ की वजह से लोगों की फसलें बह गई हैं, तो बिजली की वजह से फसलें कहीं पर जल गई हैं। लोग परेशान हैं, लेकिन सरकार है कि फीता काटने से उसे फुर्सत नहीं है। अगर फीता ही काटना है तो फिर जल्द से जल्द एक ऐसा अस्पताल होना चाहिए जो इससे कि लोगों को मदद मिल सके। हम आपको बता दें कि मध्य प्रदेश के सुदूर इलाकों में बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां पर कि लोग आज भी पगडंडियों के लिए तरसते हैं। सड़क की तो बात ही छोड़ दीजिए, पगडंडी ही नहीं है, पता ही नहीं है कि कहां से सड़क है। तो लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस बीच Kamal Nath सरकार आखिर क्या कर रही है, इसी को दिखाती ये देखिए हमारी रिपोर्ट। Kamal Nath सरकार अपने दावे और वायदे से मुकरती हुई नजर आ रही है। किसानों से दावा किया था कि उसकी हर संभव मदद करेंगे, लेकिन जब धार इलाके में बाढ़ ने प्रचंड रूप धारण कर लिया है तो Kamal Nath सरकार सारा काम छोड़कर तमाम जगहों पर जाकर फीता काटती हुई नजर आ रही है। हम आपको बता दें कि धार में बाढ़ से लोग परेशान हैं। धार में कुछ इलाकों में बिजली भी गिरी है, जिसके लोगों से बात करने पर पता चला कि वहां पर काफ़ी परेशान हैं लोग और कई लोगों की जान चली गई और कई लोग जो हैं वो जल चुके हैं बिजली की चपेट में आने से। दरअसल आकाशीय बिजली गिरी, बारिश का मौसम है और लोगों के पास ना तो रहने के लिए घर है और ना ही बिजली से बचने के कोई उपाय, क्योंकि जब छत रहे तब तो कोई घर के अंदर रहे। काफ़ी लोग जो हैं वो ऐसे ही घास फूस के घरों में रह रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। कुछ लोग तो ऐसे हैं जो मवेशी चराने के लिए निकले और उधर ही बिजली गिरने से जल गए और जलने के बाद उनकी स्थिति बद से बदतर बनी हुई है, क्योंकि मवेशी चराकर जो मिलता था दिन भर का गुजारा उस उसी से वो अपना घर चलाते थे।
लेकिन अब जो स्थितियाँ और परिस्थितियाँ बनाई हैं वो ये हैं कि फ़िलहाल लोगों के पास इलाज के लिए पैसे नहीं हैं और बाढ़ ने विकराल रूप धारण कर रखा है। खेतों से सारे फसल डूब चुके और कुछ पर तो बिजली गिर गई तो जल गए। अब इनका मुआवजा देना चाहिए, अब इन पर सरकार को आकर देखना चाहिए, आंकलन करना चाहिए कि कितना नुकसान हुआ। तो सरकार भोपाल में जाकर बैठी हुई है और फीता काटने से फुर्सत में बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही है। हम आपको बता दें कि जबलपुर दौरे पर हैं इन दिनों CM कमलनाथ। बीजेपी के बनवाए सुपर स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल का लोकार्पण किया है। जेएच परिसर में लगभग तैयार हो चुके सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में छह मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर हैं। ये जबलपुर की पहली सरकारी बिल्डिंग होगी जहाँ मरीज को ओपीडी और पर्चा बनवाने के साथ डॉक्टर को दिखाने, जांच कराने और दवा के लिए बाहर नहीं जाना होगा। ये सभी सुविधाएं मरीज को एक ही भवन में मिलेंगी। 30 सितंबर को ओपीडी शुरू करने की तैयारी की जा रही है। इस दिन से यहाँ मरीजों को पीडियाट्रिक सर्जरी, यूरोलॉजी और नियोनेटोलॉजी जैसी सुपर स्पेशलिटी की सुविधा मिलने लगेगी। हॉस्पिटल की सुरक्षा और सफाई की जिम्मेदारी इंदौर की कंपनी संभाल रही है। तो अब तो ये बात अलग है कि एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए की लागत से ये अस्पताल बन रहा है और जो जून 2016 में ही बनना शुरू हो चुका था। हॉस्पिटल में छः लिफ्ट, छः मॉड्यूलर ऑपरेशन थिएटर और तीन आईसीयू हैं। पूरे हॉस्पिटल में सेंट्रल ऑक्सीजन सिस्टम लगा हुआ है। साथ ही डायलिसिस मशीन और एमआरआई मशीन की भी सुविधा है। मरीजों को ये तमाम सुविधाएं एक ही छत के नीचे मिलने वाली हैं। हॉस्पिटल की ओपीडी में पीडियाट्रिक सर्जरी, यूरोलॉजी, न्यूनेटोलॉजी की सुविधा मिलेगी। साथ ही anaesthesia, radiology, general medical officer के साथ सीनियर रेसिडेंट भी यहाँ पर पदस्थ रहेंगे ताकि कोई परेशानी ना हो मरीजों को। हॉस्पिटल के ग्राउंड फ्लोर पर रजिस्ट्रेशन, फार्मेसी, डायलिसिस और रेडियोलॉजी विंग होगी। पहली मंजिल पर ओपीडी के साथ अधीक्षक और अन्य प्रशासनिक अधिकारियों का कक्ष होगा। कहा जा रहा है कि यह अस्पताल अपने आप में बहुत अच्छा है। दूसरी और तीसरी मंजिल पर वार्ड, चौथी मंजिल पर आईसीयू वार्ड और पांचवी मंजिल पर ऑपरेशन थिएटर और आईसीयू छठी मंजिल पर और विभागीय प्रशासनिक कार्यालय और कैफेटेरिया भी होगा। सीएम कमलनाथ इसके बाद मेडिकल कॉलेज कैंपस में आयोजित सभा को संबोधित कर चुके थे और वहां पर रामपुर में तरंग ऑडिटोरियम के सामने मॉडल करियर सेंटर का भी शुभारंभ किया। हम आपको बता दें कि महिला और बाल विकास विभाग के वृहद पोषण सभा में शामिल होने की बात कही गई है। CM कमलनाथ कांग्रेस नेताओं से भी मुलाकात कर चुके हैं और इस बीच कमलनाथ उन लोगों से बिल्कुल भी नहीं मिल पाए हैं जहां पर की ज़रूरत है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। इस वक्त कमलनाथ को जहां पर बाढ़ आई है वहां पर जाकर लोगों से मिलना चाहिए, उनके दुख दर्द को बांटना चाहिए, क्योंकि जनता ने ही इन्हें सिर आंखों पर बिठाया है। और ये हमेशा याद रखना चाहिए कि जनता ही सब कुछ करती है, कभी सिर पर बिठाती है तो कभी ज़मीन पर उतार कर फेंक देती है। तो क्या ये जनता अब आगे इन्हें मौका देगी? बड़ा सवाल है और इन तमाम सवालों के जवाब आप तमाम दर्शकों को देने हैं। spn9news के लिए शशि प्रिया सिंह की रिपोर्ट। तो देखा आपने कैसे कमलनाथ सरकार जहां पर होना चाहिए वहां ना होकर वहां है जहां की अभी जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। अस्पताल का उद्घाटन क्या आज बहुत ज़्यादा मायने रखता है? अगर अस्पताल का उद्घाटन ही करना था तो जल्द से जल्द कर लीजिए और जल्द से जल्द शुरू कीजिए। इतने दिन का वक्त क्यों रख दिया, इतना लंबा वक्त क्यों रख दिया कि ओपीडी की शुरुआत 30 सितंबर से करवाएंगे? पहले ही करवा लीजिए, क्योंकि जो लोग बाढ़ में फंसे हुए हैं उनको भी देखना है। और कुछ लोग हैं जो बिजली गिरने से पूरी तरीके से जल चुके हैं, उनका क्या होगा? उनके पास पैसे नहीं है खाने को, वो इलाज कहाँ से कराएंगे? कौन देखेगा इन लोगों को? एक बार फिर से जनता त्राहिमाम कर रही है। ऐसे में क्या कमलनाथ सरकार अपने आप की जो असमत है वो बचा पाएगी? बड़ा सवाल। और इन्हीं सवालों का जवाब हम आप तमाम दर्शकों से चाहते हैं। तो चलिए जल्द से जल्द कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट दीजिए, सुझाव दीजिए कि आखिर क्या होगा आगे सरकार का। spn9news लगातार देखिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।